हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Prashant Patel Kalyani IAS academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम लोग MPPSC की मुख्य परीक्षा के प्रश्न पत्र चार का अध्ययन कर रहे हैं, जिसके अंतर्गत हम दर्शन शास्त्र, मनोविज्ञान एवं लोक प्रशासन का अध्ययन करेंगे। यह हमारे चतुर्थ प्रश्न पत्र का नाम है। इसके अंतर्गत हमने सबसे पहले स्टार्ट किया है हमारी पहली यूनिट। पहली यूनिट के अंतर्गत हमने विचारकों का अध्ययन किया और विचारकों में हमने जो पाश्चात्य दार्शनिक हैं, जिसके अंतर्गत सुकरात, प्लेटो और अरस्तु आते हैं, उनका अध्ययन हमने कर लिया है। अब इस वीडियो के अंतर्गत हम प्राचीन दार्शनिक में महावीर स्वामी को उठाते हैं। अब मैं आपको पहले ही बता देता हूं कि जो महावीर स्वामी हैं, महावीर स्वामी से बहुत सारे प्रश्न पूछे गए हैं और लगभग यहां प्रश्नों की संख्या हर वर्ष आती है, मतलब प्रश्नों की संख्या बहुत ज्यादा होती है और प्रत्येक वर्ष यहां से प्रश्न पूछे जाते हैं। आपसे या तो महावीर से प्रश्न आ जाता है या बुद्ध से, महात्मा बुद्ध से प्रश्न आ जाता है। तो आपको इस दर्शन को बहुत अच्छे से पढ़ना है, महावीर को बहुत अच्छे से पढ़ना है। मैं आपको बताते जाऊंगा कि कौन सा प्रश्न है और कहां से कैसे पूछा जाता है। सबसे पहले यदि आपसे सीधा महावीर के बारे में पूछ लिया जाए, लिख दिया जाए कि महावीर कौन थे या महावीर के विषय में बताइए, या सिर्फ एक शब्द में लिखा हो महावीर, तो हमें पता है कि महावीर क्या थे, जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक थे। और क्या है महावीर के बारे में, यह चौबीसवें तीर्थंकर थे। कौन से थे? चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर थे। यहां मैं आपको बता दूं कि तीर्थंकर का अर्थ होता क्या है। तो तीर्थंकर के अर्थ में हम समझने का प्रयास करते हैं कि तीर्थंकर मतलब होता है भवसागर से पार उतारने वाला। जैन दर्शन में तीर्थंकर किसे कहा गया है? भवसागर से पार उतारने वाले व्यक्ति को तीर्थंकर कहा गया है। और तीर्थंकर कौन होते थे? जो जैन धर्म के संस्थापक होते थे, अर्थात जैन धर्म में अपनी नई नई शिक्षाओं को समाहित करते थे। तो पहली बात हम क्या लिखेंगे कि महावीर चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर थे। ये अंतिम शब्द ध्यान रखना, क्यों? क्योंकि पहले तीर्थंकर ऋषभदेव थे और तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ थे। ये दोनों ही नाम बहुत महत्वपूर्ण हैं, जीएस के लिए हैं। प्रश्न पत्र पहले प्रथम में पूछा जा सकता है कि जैन धर्म के पहले तीर्थंकर कौन थे, तेईसवें तीर्थंकर कौन थे और चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे। हमें किसका अध्ययन करना है? हमें चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर का अध्ययन करना है, जिनका नाम क्या है? महावीर स्वामी। तो एक पॉइंट क्या हो गया महावीर के विषय में कि यह जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर थे। दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट है कि यह जैन धर्म की वास्तविक, सॉरी, यह जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक थे। क्या थे? वास्तविक संस्थापक। एक प्रश्न यहां उठता है कि जब जैन धर्म की स्थापना ऋषभदेव ने की थी तो यहां पर यह क्यों लिखा है कि जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक महावीर थे? तो दोस्तों, स्थापना तो पहले हो गई थी, लेकिन उसमें जिन नियमों का पालन किया जाता है, जिन नियमों को महत्वता दी जाती है, जिस दर्शन का महत्व है, वो दर्शन दिया था महावीर स्वामी ने। इसीलिए महावीर स्वामी को जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है।
अगली बात करें कि इनकी कठोर तपस्याओं का वर्णन कहां मिलता है, तो आचरण सूत्र है, जैन धर्म की पुस्तक है, उसमें महावीर स्वामी के कठोर तपस्या का क्या मिलता है, महावीर स्वामी की कठोर तपस्या का वर्णन मिलता है। तो ये कुछ पॉइंट हैं जो महावीर के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी आपको प्रदान करते हैं, आप इनको ध्यान रखिएगा। और यदि महावीर के विषय में आपसे पूछा जाता है तो आप ये पॉइंट लिख सकते हैं कि महावीर जैन धर्म के 24वें और अंतिम तीर्थंकर थे, महावीर जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक थे और महावीर की तपस्याओं का वर्णन किसमें मिलता है, आचरण सूत्र में मिलता है। बात करते हैं हम अगले प्रश्न की कि पूछ लिया जाए कि जैन दर्शन क्या है या जैन दर्शन किन किन मान्यताओं में विश्वास रखता है, क्या इसको भी समझने का प्रयास करते हैं कि आखिर जैन दर्शन में किन मान्यताओं को महत्व दिया गया है और किन मान्यताओं को स्वीकार किया गया है। तो जैन दर्शन की बात करें तो जैन दर्शन में सबसे पहले आत्मा, आत्मा की अमरता, बंधन मोक्ष, पुनर्जन्म और कर्म सिद्धांत को मान्यता दी गई है। किस किस को? आत्मा, आत्मा की अमरता, बंधन मोक्ष, पुनर्जन्म और कर्म सिद्धांत, ये सभी के सभी एक दूसरे से ही रिलेटेड होते हैं। कैसे समझने का प्रयास करते हैं। तो जैन दर्शन में कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति यदि कोई कर्म करता है, मतलब यदि कोई व्यक्ति कोई कर्म करता है और वो कर्म कैसा है, अच्छा है या बुरा है, वो उसके साथ बंध जाते हैं और उन कर्मों को, उन कर्मों का फल या परिणाम भोगने के लिए उसे पुनर्जन्म लेना पड़ता है। चूंकि आत्मा अमर है, आत्मा मरती नहीं है, तो क्या है, आत्मा, आत्मा की अमरता, आत्मा अमर है, आत्मा नहीं मरती, वो तो सिर्फ एक शरीर से दूसरे शरीर में प्रवेश करती है। और वो प्रवेश क्यों करती है? इन कर्मों का परिणाम भोगने के लिए। क्लियर है? तो क्या क्या हो गया? आत्मा, आत्मा की अमरता, बंधन मोक्ष। बंधन मोक्ष का मतलब क्या होता है कि उसने जो कर्म किए वो कर्म उसके साथ आकर जुड़ जाते हैं। किसके साथ? आत्मा के साथ। अच्छे कर्म करेंगे तो अच्छे कर्म जुड़ जाएंगे, बुरे कर्म करेंगे तो बुरे कर्म जुड़ जाएंगे। तो बंधन मोक्ष की प्रक्रिया है, मतलब वह बंधन में फंस जाता है। जैन धर्म मोक्ष को भी मानता है। वो बोलता है कि इस पुनर्जन्म के रिश्ते से तोड़ने के लिए, पुनर्जन्म की जो प्रक्रिया है उसको तोड़ने के लिए या इस भवसागर से मुक्ति पाने के लिए मोक्ष की प्रक्रिया को अपनाना चाहिए। आगे हम समझेंगे कि आखिर बंधन की प्रक्रिया क्या है और मोक्ष की प्रक्रिया क्या है और बंधन और मोक्ष के लिए उन्होंने क्या-क्या सिद्धांत दिए। तो यहां पे क्या किया उन्होंने, उन्होंने बोला कि आत्मा है और आत्मा की अमरता है, बंधन मोक्ष का सिद्धांत दिया। साथ ही वो कहते हैं कि पुनर्जन्म होता रहता है क्योंकि यह कर्म सिद्धांत को मानते हैं। वो बोलते हैं यदि आप कोई कर्म करते हैं तो उनका परिणाम आपको भोगना पड़ता है, यदि आप इसका इस जन्म में नहीं भोग पाते तो आप अगला जन्म लेते हैं। क्लियर है? दूसरी बात हम करते हैं कि यह सिद्धांत ईश्वर और अवतारवाद में विश्वास नहीं करता।
किसमें विश्वास नहीं करता? ईश्वर और अवतारवाद में। वो नहीं मानता कि ईश्वर क्या है और अवतार क्या, अवतारवाद क्या है। जैसे कि हिंदू धर्म में यह माना जाता है कि विष्णु के बहुत सारे अवतार हुए हैं, शिव के बहुत सारे अवतार हुए हैं। तो ये जो अवतारवाद वाली प्रक्रिया है इसको यह मान्यता नहीं देता और ना ही ये ईश्वर को मानता है। ये क्या मानते हैं? महावीर स्वामी जी के सिद्धांतों को मान्यता देते हैं। क्लियर है? हाँ, किसमें? सैद्धांतिक रूप में। व्यवहारिक रूप में भले ही ये ईश्वर को मानते हैं, लेकिन ईश्वर का स्थान जिन से नीचे रखा गया है। अब इस शब्द को हम समझते हैं कि आखिर जिन क्या होता है। तो जिन जैन धर्म में माना जाता है जो व्यक्ति अपनी इंद्रियों पर काबू पा लेता है, उनको जीत लेता है, वो जिन कहलाता है। ठीक है, तो जिन के नीचे स्थान किसका रखा गया है? ईश्वर का रखा गया है। तो जैन दर्शन की बात करें तो जैन दर्शन में हम तीन चार चीजें पढ़ते हैं। फर्स्ट, जैन दर्शन किसको मानता है? तो यह आत्मा, आत्मा की अमरता, बंधन मोक्ष, कर्म सिद्धांत को मानता है। और इसके साथ ही किस चीज को नहीं मानता? तो यह ईश्वर और अवतारवाद को नहीं मानता। सैद्धांतिक रूप से, व्यवहारिक रूप से ईश्वर को जरूर मान लिया गया है, लेकिन उसका स्थान किसके नीचे रखा गया है? जिन के नीचे रखा गया है। चलिए आगे हम बात करते हैं कुछ ऐसे पॉइंट जो कभी-कभार प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तीन नंबर में प्रश्न बनते हैं कि महावीर ने अपना पहला उपदेश कहां दिया, सबसे ज्यादा उपदेश कहां दिए। तो देख लेते हैं कि महावीर ने पहला उपदेश कहां दिया था, तो राजगृह में दिया था। और राजगृह की कौन सी पहाड़ी पर दिया था, तो बितलपाणी पहाड़ी पर दिया था। यह प्रश्न आपको याद रखना है। दूसरी बात, सर्वाधिक उपदेश कहां दिए, तो सर्वाधिक उपदेश उन्होंने वैशाली में दिए। ये दो चीजें हैं, अति महत्वपूर्ण हैं, अभी तक तो नहीं पूछी गई, लेकिन पूछे जाने की संभावना बहुत ज्यादा है। चलिए आगे बात करते हैं कि जैन धर्म के अनंत चतुष्टय क्या है। अनंत चतुष्टय से मतलब क्या होता है? ये बोलते हैं कि जो जीव है, जो तत्व है, वह प्रारंभ से ही इन अनंत चतुष्टय में फंसा हुआ रहता है। मतलब ये अनंत चतुष्टय उसके जीवन में मूल रूप से ही विद्यमान रहते हैं। और ये अनंत चतुष्टय हैं अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन। कौन कौन से? अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत वीर और अनंत सुख। क्या क्या है? अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत वीर और अनंत सुख। वो बोलते हैं कि अनंत ज्ञान से अनंत दर्शन की प्राप्ति होती है, अनंत दर्शन से अनंत वीर की प्राप्ति होती है और अनंत वीर से अनंत सुख की प्राप्ति होती है। और जो अनंत चतुष्टय हैं ये जीव को प्रारंभ से ही मिले हुए होते हैं, जीव में प्रारंभ से ही विद्यमान होते हैं। चलिए आगे हम समझते हैं कि जैन दर्शन क्या है। तो जैन दर्शन के नैतिक सिद्धांत को या नैतिक विचार को समझने से पहले हम ये समझते हैं कि जैन दर्शन किस आधार पर अपने जैन दर्शन की या नैतिक विचार की व्याख्या करता है। तो जिस तरीके से हमने पाश्चात्य दार्शनिकों में समझा था कि कोई भी दर्शन है वो दो आधार पर, तीन आधार पर दिया जाता है, ज्ञान मीमांसा, तत्व मीमांसा और नीति मीमांसा।
और इनका अर्थ भी हमने पहले समझा था, जैसे पाश्चात्य दार्शनिक में शायद मैंने सुकरात में आप लोगों को बताया था कि ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत हम सत्य की खोज करते हैं कि सत्य आखिर है क्या, सत्य कैसे जन्म लेता है, सत्य के प्रकार क्या होते हैं, सत्य की प्राप्ति कैसे होती है। और तत्व मीमांसा के अंतर्गत हम तीन चीजों का अध्ययन करते हैं, जिसमें आत्मा, जगत और ब्रह्मा की बात की जाती है। तो उसी तरीके से महा, महावीर स्वामी भी जैन दर्शन के अंतर्गत तत्व मीमांसा के अंतर्गत किसकी खोज करते हैं? तत्व की, जगत की, आत्मा की और ब्रह्म की बात करते हैं। ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत वह ज्ञान की प्राप्ति को पहचानने की बात करते हैं और नीति मीमांसा के अंतर्गत आखिर नैतिक जीवन कैसे होता है, बंधन की प्रक्रिया कैसे होती है और ये जीव आत्मा इस भव सागर से कैसे पार उतर सकती है, इसके विषय में बताते हैं। तो जैन दर्शन की बात करें तो जैन दर्शन ने तत्व मीमांसा के विषय में अनेकांतवाद का सिद्धांत दिया। किसका सिद्धांत दिया? अनेकांतवाद का। और अनेकांतवाद के तहत ही उन्होंने सृष्टि की व्याख्या की है। अनेकांतवाद में वो कहते हैं कि जो सृष्टि है वो अनेक तत्वों से मिलकर बनी हुई है और इन अनेक तत्वों में अनेक गुण विद्यमान है। क्लियर है? अनेकांतवाद को डिटेल में हम आगे समझेंगे कि आखिर अनेकांतवाद के द्वारा वो क्या कहना चाहते हैं और किस तरीके से इसकी व्याख्या करते हैं। बस आपको यह समझना है कि तत्व मीमांसा के तहत उन्होंने अनेकांतवाद का सिद्धांत दिया और अनेकांतवाद में सृष्टि की व्याख्या की। यदि हम ज्ञान मीमांसा की बात करते हैं तो ज्ञान मीमांसा में वह स्यादवाद का सिद्धांत देते हैं। स्यादवाद के अंतर्गत वो बोलते हैं कि हम प्राणी हैं और हम सर्वज्ञानी नहीं हैं, क्योंकि यह जो ब्रह्मांड है, जो जीव है, जो आत्मा है, जो जगत है, यह अनेक तत्वों से मिलकर बना हुआ है। इस तत्व में अनेक ज्ञान विद्यमान है और उस ज्ञान का हमें पूर्ण ज्ञान नहीं हो पाता। तो इसके लिए हम जो भी बोलें वो शायद के आधार पर हो, तभी हम विवादों से बच सकते हैं। और इसको बोलने के लिए वह सप्तभंगी नए सिद्धांत की बात करते हैं। वो बोलते हैं इस बोलने, इसको बोलने के लिए सात तरीके होते हैं। तो ज्ञान मीमांसा के तहत वो क्या कहते हैं? स्यादवाद का सिद्धांत देते हैं। और स्यादवाद क्या है? स्यादवाद का व्यवहारिक रूप कौन सा है? सप्तभंगी न्याय है। यहां समझने की बात है कि तत्व मीमांसा, जो तत्व मीमांसा है उसका ही एक जो अभिव्यक्त रूप है वो क्या है? ज्ञान मीमांसा है। मतलब जो अनेकांतवाद के द्वारा सृष्टि की व्याख्या की गई है और इसमें कहा गया है कि जो सृष्टि है या जो जगत है या जो जीव है अनेक तत्वों से मिलकर बना हुआ है, तो उसी की अभिव्यक्ति रूप में उन्होंने स्यादवाद का सिद्धांत दिया। और स्यादवाद को व्यवहारिक रूप कौन प्रदान करता है? सप्तभंगी न्याय का सिद्धांत प्रदान करता है। नीति मीमांसा के अंतर्गत वह बंधन मोक्ष का सिद्धांत देते हैं। बंधन मोक्ष के अंतर्गत वह दो चीजें बोलते हैं कि एक बंधन की प्रक्रिया होती है और एक मोक्ष की प्रक्रिया होती है। यहां पर समझने का प्रयास करना, बंधन मोक्ष में क्या है? बंधन और मोक्ष दो शब्द हैं। यहां पे यदि हम बांट दें तो यहां पर दो शब्द होते हैं, एक बंधन शब्द होता है और एक मोक्ष शब्द होता है।
तो वह बंधन की प्रक्रिया अलग बोलते हैं और मोक्ष की प्रक्रिया अलग बोलते हैं। वो बोलते हैं बंधन की प्रक्रिया में भी दो चरण होते हैं, एक आश्रव होता है और एक बंध होता है। आश्रव में क्या होता है समझने का प्रयास करते हैं। तो महावीर स्वामी कहते हैं कि जो पुगदल कण है, पुगदल कण मतलब कर्म, मानव के कर्म, पुगदल कण जीव की ओर आकर्षित होते हैं और वो क्यों होते हैं? अज्ञानता के कारण होते हैं। मानव को उचित ज्ञान ना होने के कारण वह अज्ञानी होता है और अज्ञानी होने के कारण वह भवसागर में विलिप्त जो वासनाएं होती हैं, जो इच्छाएं होती हैं, उसमें पड़ जाता है। और ये वासनाओं और इच्छाओं के द्वारा ये जो पुगदल कण होते हैं, जो कर्म होते हैं, वो जीव की ओर ललायत होते हैं। तो जब वह पुगदल कण जीव की ओर आते हैं तो उसे बोला जाता है आश्रव। और जब वह जीव उस पुगदल, जब पुगदल कण जीव से बंध जाते हैं, उसको जकड़ लेते हैं, तो उसे कहा जाता है बंधन। तो इसके द्वारा क्या है, बंधन की प्रक्रिया बनती है। व्यक्ति जन्म मरण के चक्कर में फंस जाता है, मतलब एक जन्म लेगा, मरने के बाद दोबारा जन्म लेगा। क्यों? क्योंकि वह इच्छाएं उसे जन्म लेने के लिए क्या करती हैं, ललायत करती हैं। फिर इसके बाद महावीर स्वामी कहते हैं कि बंधन मोक्ष की, बंधन की प्रक्रिया से निवारण के लिए हमें मोक्ष की प्रक्रिया की ओर जाना चाहिए। और मोक्ष में उन्होंने क्या कहा, मोक्ष में भी उन्होंने दो तथ्य दिए, एक बोला संवरा और एक बोला निर्जरा। क्या बोला? एक बोला संवर और एक बोला निर्जरा। संवर बोलते हैं कि जो पुगदल कण जीव की ओर आ रहे हैं उनको रोक देना, मतलब जो आ रहे हैं उनको रोक देना संवर कहलाएगा। और निर्जरा के जो पुगदल कण पहले से ही जीव में विद्यमान है, जो उसको जकड़े हुए हैं, उनको क्या करना, जीव से मुक्त कराना, मतलब जीव को और पुगदल कणों को एक दूसरे से दूर करना, क्या हो जाएगा, निर्जरा हो जाएगा। वो बोलते हैं कि मोक्ष की प्रक्रिया के लिए मोक्ष का एक साधन भी है। आखिर मोक्ष कैसे प्राप्त किया जाए, ये तो उन्होंने प्रक्रिया बताई कि मोक्ष की ये प्रक्रिया है संवर और निर्जरा, कि आप पुगदल कणों को आने से रोक दो, इच्छाओं को खत्म कर दो। और दूसरा क्या उन्होंने बोला निर्जरा, मतलब कि जो पहले से विद्वान पुगदल कण हैं उनको हटा दो। तो अब बात आती है कि कैसे हटेंगे, तो इसके लिए भी उन्होंने मोक्ष प्राप्ति के साधन का उल्लेख किया है। वो बोलते हैं कि मोक्ष प्राप्ति के साधन के लिए दो साधन हैं, एक त्रिरत्न है और एक पंच महाव्रत है। त्रिरत्न को समझने का प्रयास करते हैं। त्रिरत्न में वो बोलते हैं सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और सम्यक चरित्र। इन तीन चीजों की बात करते हैं कि क्या-क्या होना चाहिए त्रिरत्न में। सम्यक ज्ञान होना चाहिए, सम्यक दर्शन होना चाहिए और सम्यक चरित्र होना चाहिए। सम्यक ज्ञान का मतलब जो होता है कि सत्य असत्य उचित अनुचित के मध्य ज्ञान व्यक्ति को होना चाहिए। अब वो ज्ञान कब होगा, मतलब सत्य ज्ञान होना चाहिए। ज्ञान कब होगा, जब वह सम्यक दर्शन करे। और सम्यक दर्शन मतलब जो इसके प्रवर्तक हैं जैन दर्शन के, जो इसके संस्थापक हैं, उनकी कही हुई वाक्यों को, उनकी कही हुई बातों को शब्द अनुसार मानना और मानकर उनके अनुसार चरित्र करना, ये क्या कहलाता है, त्रिरत्न कहलाता है।
पंच महाव्रत के अंतर्गत वो बोलते हैं अहिंसा, सत्य, आस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। जब हम इन पांच तत्वों का, पांच व्रतों का पालन करते हैं तो हम इस भवसागर से मुक्त हो जाते हैं, पुद्गल कण जीवों से पूर्णतः मुक्त हो जाते हैं और हमें मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है, हम जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो जाते हैं। चलिए हम अब इनके सिद्धांतों को एक एक करके समझने का प्रयास करते हैं। पहला सिद्धांत था इनका अनेकांतवाद। अनेकांतवाद के अंतर्गत जैसे कि मैंने पहले ही बताया है, उन्होंने सृष्टि की व्याख्या की है और वो कहते हैं कि जो सृष्टि है, जो जीव है, जो द्रव्य है, वो अनेक तत्वों से मिलकर बना हुआ है और उस तत्वों का ज्ञान होना अति आवश्यक है। तो क्या है, यदि अनेकांतवाद की परिभाषा आपसे पूछी जाती है तो आप क्या लिखेंगे? यह तत्व मीमांसा की वस्तुवादी, सापेक्षतावादी एवं बहुतत्ववादी क्या है, व्याख्या है। क्या लिखेंगे आप तीन नंबर में कि अनेकांतवाद जो है तत्व मीमांसा की वस्तुवादी, सापेक्षतावादी और बहुतत्ववादी व्याख्या है। आगे बात करते हैं कि जैन दर्शन क्या मानता है। तो जैन दर्शन अनेकांतवाद के तहत मानता है कि सत्ता की अनेकता में विश्वास करता है। किसमें विश्वास करता है? सत्ता की अनेकता में। वो बोलता है कि सत्ता में अनेक गुण विद्यमान होते हैं और उन गुणों के कारण बहुत सारे धर्म जन्म लेते हैं और वो धर्म दो प्रकार के होते हैं, एक होता है नित्य धर्म और एक होता है अनित्य धर्म। नित्य धर्म क्या होता है? तो नित्य धर्म के अंतर्गत कुछ चीजें हैं, जैसे कि यह द्रव्य में सदैव निहित होता है। द्रव्य में क्या होगा? सदैव निहित होगा। दूसरी बात होती है कि यह द्रव्य के अस्तित्व के लिए अति आवश्यक होता है, मतलब इसके बगैर द्रव्य का कोई अस्तित्व है ही नहीं। तीसरी बात, यह उसके स्वरूप का निर्धारण करता है। तो नित्य धर्म कौन-कौन से होंगे? जो उसमें सदैव निहित होंगे, उसके अस्तित्व का निर्धारण करेंगे और उसके स्वरूप का निर्धारण करेंगे, मतलब अस्तित्व के लिए अनिवार्य होंगे और स्वरूप का निर्धारण करेंगे। वो क्या कहलाएंगे आपके? नित्य धर्म कहलाएंगे। और इन्हें उसने, सॉरी, महावीर ने स्वरूप धर्म भी कहा है। क्या कहा है? स्वरूप धर्म। जैसे कि एक उदाहरण के द्वारा हम इसको समझने का प्रयास करते हैं कि कोई सोने का आभूषण है, सोने का नित्य धर्म क्या होगा? उसका पीलापन और उसका चमकीलापन। क्यों? क्योंकि यह इसमें सदैव निहित होते हैं, क्योंकि पीलेपन और चमकीलेपन के बिना सोना सोना नहीं होगा। सोने को हम कैसे पहचानते हैं? क्योंकि इसकी चमक नहीं जाती है, और दूसरा क्या होता है, यह पीले रंग का होता है। तो नित्य धर्म क्या हो जाएगा इसका? इसका नित्य धर्म हो जाएगा चमकीलापन और पीलापन, क्योंकि वह सदैव निहित भी होता है, अस्तित्व के लिए भी आवश्यक होता है और इसके स्वरूप को निर्धारित करता है। वो बताता है कि ये सोना है, चांदी की चमकीलापन और सफेद रंग उसको बताता है कि ये चांदी है। तो स्वर्ण आभूषण के लिए नित्य धर्म क्या हो जाएगा? नित्य धर्म हो जाएगा उसका चमकीलापन और उसका पीलापन।
यदि उस स्वर्ण से हमने कोई आभूषण का निर्माण किया तो वो क्या हो जाएगा? अनित्य धर्म। क्योंकि अनित्य धर्म क्या होता है? निरंतर परिवर्तनशील होता है। मतलब आभूषण से आप अंगूठी भी बना सकते हो, आप करधन भी बना सकते हो, आप बाजूबंद भी बना सकते हो, कोई भी आभूषण बना सकते हो, तो वो क्या होता है? परिवर्तनशील होता है, अस्तित्व के लिए आवश्यक नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि वो आभूषण ना बने, सोने का आपने बिस्कुट रख लिया तो सोने का कोई महत्व नहीं है। सोने का महत्व उतना ही होगा जितना आभूषण बनने के बाद है और आभूषण ना बनने के बाद है, दोनों का क्या होगा? महत्व बराबर होगा। तो अनित्य धर्म क्या होते हैं? परिवर्तनशील होते हैं और अस्तित्व के लिए इतने अनिवार्य नहीं होते हैं। ये क्या होते हैं? आगंतुक धर्म भी कहलाते हैं। इनको एक नाम दिया गया है आगंतुक धर्म। इसी तरीके से व्याख्या करते हुए महावीर स्वामी अपने दर्शन में कहते हैं कि जीव जो होता है, जीव एक द्रव्य है और इसके लिए जो चेतना है, चेतना क्या हो जाएगी? नित्य धर्म हो जाएगी। और इसके लिए जो सुख है, दुख है, भावनाएं हैं, ये क्या हो जाएंगी? अनित्य धर्म हो जाएंगी। समझ में आया कि नित्य धर्म क्या होते हैं और अनित्य धर्म क्या होते हैं। आगे हम समझने का प्रयास करते हैं। ये मैंने उदाहरण में वही जो मैंने अभी उदाहरण आपको समझाया है उसकी डिटेल यहां दे रखी है, आप लोग एक बार इसको पढ़ लीजिएगा। तो ये सिद्धांत क्या था उनका? ये सिद्धांत था उनका अनेकांतवाद, जिसके अंतर्गत उन्होंने सृष्टि की व्याख्या की और सृष्टि की व्याख्या के द्वारा जो सृष्टि में विद्वान दो प्रकार के धर्म हैं, नित्य धर्म और अनित्य धर्म, उनकी व्याख्या के द्वारा समझाने का प्रयास किया। अगले सिद्धांत की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि कौन सा है, स्यादवाद। और स्यादवाद क्या है? जो आपके तत्व मीमांसा के अंतर्गत अनेकांतवाद है उसी की ये क्या है? अभिव्यक्ति है। और स्यादवाद क्या करता है? ज्ञान की सापेक्षता के साथ साथ परामर्श को व्यक्त करता है। किसको व्यक्त करता है? परामर्श को। देखिए, मैंने अभी एक शब्द कहा कि अनेकांतवाद की ये क्या है? अभिव्यक्ति है। और अनेकांतवाद के द्वारा हमने देखा है कि जो सृष्टि का निर्माण हुआ है, जो जीव का निर्माण हुआ है, जो तत्व का निर्माण हुआ है, वो अनेक तत्वों से मिलकर हुआ है। ठीक है, इसमें अनेकता विद्यमान होती है और उस अनेक तत्वों का ज्ञान हमें आसानी से नहीं हो सकता है। उसका ज्ञान किसे होगा? मात्र केवली को होता है। केवली कौन होता है? केवली होता है जिसे पूर्ण ज्ञान हो चुका हो, जो सर्वज्ञ हो, ठीक है, जिसने इंद्रियों पर काबू पा लिया हो, वो होता है केवली। तो यदि किसी तत्व का पूर्ण ज्ञान होगा तो वो किसको होगा? सिर्फ केवली को होगा। हमें क्या होगा? हमें जो इंद्रियों से हमने अनुभव किया, इंद्रियों के द्वारा हमें जो अनुभव हो रहा है, उसके द्वारा हमें जो ज्ञान प्राप्त होता है, हमें सिर्फ उतना ही होगा। और ये ज्ञान कैसा होगा? क्या पूर्ण ज्ञान होगा? नहीं, ये होता है पार्श्विक ज्ञान। तो जब कभी हमें पार्श्विक ज्ञान होता है तो बहुत सारे लोग जब आपस में मिलते हैं तो पार्श्विक ज्ञान के द्वारा उनमें मतभेद उत्पन्न हो जाते हैं।
किस कोई व्यक्ति अपने अनुसार उसका अर्थ लगाता है और कोई व्यक्ति उसको दूसरे तरीके से उसका अर्थ लगाता है, और जब वो आपस में मिलते हैं, विचार विनिमय करते हैं, तो उनमें क्या होता है? उनमें विवाद उत्पन्न हो जाता है। जैसे कि एक कहानी की बात करते हैं हम, एक उदाहरण लेके बात करते हैं छह अंधों की और हाथी की। छह अंधों को एक हाथी को स्पर्श कराया जाता है और उनसे पूछा जाता है कि बताइए हाथी कैसा होता है। अंधे हैं, उन्होंने हाथी तो कभी देखा नहीं। अब एक अंधा उसके कान को स्पर्श करता है और बोलता है हाथी जो है बहुत ही पत्तल के समान या सूफे के समान होता है। एक व्यक्ति हाथी की टांग को स्पर्श करता है, बोलता है नहीं नहीं हाथी तो खंबे के समान होता है। एक व्यक्ति हाथी की पूंछ को स्पर्श करता है और बोलता है नहीं ये तो रस्सी के समान होता है। एक अंधा व्यक्ति उसकी सूंड को स्पर्श करता है, बोलता है नहीं नहीं रस्सी तो होता है लेकिन मोटी और लंबी रस्सी होती है। एक व्यक्ति उसके पेट को स्पर्श करता है और बोलता है नहीं नहीं ये तो दीवार के समान होता है। अर्थात जितने भी अंधे जो भी स्पर्श कर रहे हैं वो अपनी स्पर्श अनुभूति, इंद्रिय अनुभूतियों के द्वारा सत्य ही बोल रहे हैं। उन्होंने जो स्पर्श किया वो सही किया, किसी ने कान किया, किसी ने पीठ की, किसी ने पैर किया, किसी ने पूंछ, किसी ने सूंड। तो वो जो अपनी इंद्रिय अनुभूतियों के द्वारा बोल रहे हैं वो सत्य बोल रहे हैं, लेकिन क्या यह पूर्ण सत्य है? नहीं। ये क्या है? ये अधूरा सत्य है। तो जब ये आपस में मिलेंगे और जब वार्तालाप करेंगे और बोलेंगे कि हाथी कैसा होता है, तो सातों में क्या होगा? विवाद होगा। इसी विवाद से बचने के लिए जैन दर्शन में एक शब्द दिया गया है जिसे बोला गया है स्यात् शब्द। क्या कहा गया है? स्यात् शब्द। स्यात् मतलब होता है कि किसी भी वस्तु या किसी भी बात को कहने से पहले उसके आगे शायद शब्द लगा दो। जैन दर्शन में यही बात की पुष्टि के लिए एक बात और कही गई है कि विभिन्न धर्मों में और विभिन्न दर्शनों में मतभेद क्यों होता है। वो यही बोलते हैं कि विभिन्न दर्शन में क्या होता है, अधूरे ज्ञान की प्राप्ति होती है और अधूरे ज्ञान के कारण जब इनका आपस में मेलजोल होता है, आपस में आपस में विचार विनिमय होता है, तो उसके कारण क्या होता है, उनमें विवाद होने लगते हैं। और इस विवाद से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, हमें स्यात् शब्द का उपयोग करना चाहिए, शायद शब्द का उपयोग करना चाहिए। और इस स्यात् शब्द के उपयोग से हम क्या कर सकते हैं, विवादों से बच सकते हैं। इसके द्वारा सहिष्णुता उत्पन्न होती है, हम दूसरे के विचार को भी सुन सकते हैं और अपने विचार भी रख सकते हैं। शायद में क्या हो जाता है, मान लीजिए कि ये छह अंधों को ले लें, छह अंधे अपनी बात रखते हैं और स्यात् के साथ रखते हैं। एक अंधा बोलेगा कि शायद हाथी सूफे के समान है। उसने क्या बोला, शायद, मतलब संभावना व्यक्त की कि ऐसा हो सकता है। लेकिन बोला हाँ हो सकता है, लेकिन शायद वो खंबे के समान भी हो सकता है, मैंने तो उसको खंबे के समान स्पर्श किया है। तीसरा बोल सकता है नहीं नहीं आप भी सही बोल रहे हो क्योंकि आपने स्पर्श किया है, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि वो दीवार के समान हो क्योंकि मैंने तो दीवार जैसा उसको अनुभव किया है। तो इसमें क्या होगा, छह अंधों की बातों को भी रखा जाएगा और उन, वो विवाद से भी बच जाएंगे।
तो उन्होंने क्या दिया? विवादों से बचने के लिए स्यादवाद का सिद्धांत दिया और स्यादवाद की व्यवहारिक अभिव्यक्ति को बनाने के लिए उन्होंने सप्तभंगी न्याय सिद्धांत को प्रस्तुत किया। उन्होंने कहा कि किसी बात को कहने के लिए जो स्यात शब्द है वो सात तरीके से जोड़ा जा सकता है। मतलब कोई भी यदि हमें बात कहनी है तो वो हम सात तरीके से कह सकते हैं। कौन-कौन से सात तरीके होंगे? पहला, हम कह सकते हैं कि स्यात है, मतलब शायद ऐसा हो सकता है। दूसरा होता है स्यात नहीं है। तीसरे रूप में हम कह सकते हैं स्यात है और स्यात नहीं भी है। चौथे रूप में हम कह सकते हैं कि स्यात अवक्तव्य है। पांचवें रूप में हम कह सकते हैं कि स्यात है भी, स्यात अवक्तव्य भी है। छठवें रूप में हम कह सकते हैं कि स्यात नहीं है और स्यात अवक्तव्य भी है। और सातवें रूप में हम कह सकते हैं स्यात है, स्यात नहीं है और स्यात अवक्तव्य है। मतलब हम किसी बात को कहने से पहले सात तरीके से स्यात शब्द को जोड़ सकते हैं और अपनी बात को रख सकते हैं। और इस बात को रखने से क्या हो जाएगा? विवाद से मुक्ति हो जाएगी, आपकी बात भी सही हो जाएगी और सामने वाले की बात को भी आप स्वीकार कर लेंगे। तो ये क्या था? स्यादवाद का सिद्धांत था, जो कि उनकी किसके तत्व मीमांसा के अंतर्गत, सॉरी ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत आ रहा था। अब हम बात करते हैं उनके अगले सिद्धांत की, जिसके अंतर्गत हमें अध्ययन करना है बंधन मोक्ष के सिद्धांत का। बंधन और मोक्ष, यहां पर दो शब्द हैं, आप ध्यान रखिए क्या क्या है। एक है बंधन और एक है मोक्ष। तो बंधन मोक्ष के लिए जैन धर्म में एक मान्यता है कि जो जीव है उसमें जन्म से ही अनंत चतुष्टय विद्यमान होते हैं। अनंत चतुष्टय जो कि हमने प्रारंभ में पढ़े थे कि इसके अंतर्गत क्या क्या होता है, अनंत ज्ञान होता है, अनंत दर्शन होता है, अनंत शक्ति होती है और अनंत आनंद होता है। वो बोलते हैं कि जिस प्रकार से मेघ सूर्य को ढक लेते हैं, उसी तरीके से अज्ञानता किसको ढक लेती है? इन अनंत चतुष्टय को ढक लेती है। अर्थात हमें इस अज्ञानता से मुक्ति पाना चाहिए। इस अज्ञानता के कारण ही पुगदल कण जन्म लेते हैं और जीव की ओर ललायत होते हैं। वो कहते हैं कि बंधन के कारण दो होते हैं। क्या-क्या होते हैं? बंधन के कारण दो होते हैं। एक हमने देखा था कि बंधन में क्या था, आश्रव होता है और बंध होता है। आश्रव और बंध को समझने से पहले वो बोलते हैं कि सबसे मुख्य कारण है अज्ञानता। अज्ञानता के कारण ही मनुष्य में क्रोध, मान, लोभ, माया जैसी वासनाएं और प्रवृत्तियां क्या होती हैं, जन्म लेती हैं। इनकी ओर आत्मा अग्रसर होती है और इन्हीं के द्वारा जो कण बनते हैं, भौतिक कण बनते हैं, जिन्हें कहते हैं पुगदल कण, वह जीवों की ओर क्या हो जाते हैं, ललायत हो जाते हैं। और जब वह जीवों की ओर ललायत हो जाते हैं तो दो चीजें बनती हैं। जब वो आते हैं तो एक प्रक्रिया बनती है और जब वो उससे जुड़ जाते हैं तो दूसरी प्रक्रिया बनती है। जब वह उसकी ओर आ रहे होते हैं तो उसे कहते हैं आश्रव, मतलब जीवों की ओर कर्म पुगदलों का प्रवाह है, उसे क्या बोलते हैं, आश्रव।
बंधन क्या होता है? बंधन होता है कर्म पुद्गलों का जीवों में प्रवेश कर जाना, उसे जकड़ जाना, उसे पकड़ लेना। क्या होता है? बंध होता है। और इन दोनों से ही बंधन की प्रक्रिया बनती है। व्यक्ति जन्म मरण के चक्कर में फंस जाता है और जन्म मरण में लगा रहता है, इस भवसागर से पार नहीं उतर पाता। तो वो बोलते हैं कि ये तो बंधन की प्रक्रिया है और इसके निवारण के लिए हमें कौन सी प्रक्रिया अपनाना चाहिए? हमें अपनाना चाहिए मोक्ष की प्रक्रिया। मोक्ष की प्रक्रिया के लिए भी वो दो चीजें देते हैं। वो बोलते हैं एक संवर की प्रक्रिया होती है और एक निर्जरा की प्रक्रिया होती है। संवरा में बोलते हैं वो, संवर में बोलते हैं कि पुद्गल कणों को जीवन की ओर प्रवाहित होने से पूर्णतः रोकना। ध्यान रखना यहां पे क्या लिखा है, पूर्णतः रोकना। मतलब जब पुद्गल कण, ये बहुत सारे पुद्गल कण हैं और कोई जीव है, उसकी ओर जब ये आते हैं तो उसके प्रवाह को पूर्णतः रोक देना क्या कहलाता है? संवर कहलाता है। और जो पहले से विद्यमान उसमें पुद्गल कण हैं उनसे जीव को मुक्ति दिलाना वो क्या कहलाता है? निर्जरा कहलाता है। क्या कहलाता है? निर्जरा कहलाता है। तो उन्होंने दो प्रक्रियाएं तो बता दी कि बंधन का कारण क्या है। बंधन का कारण अज्ञानता है और बंधन में दो प्रक्रियाएं होती हैं। उसी तरीके से वो मोक्ष की प्रक्रिया बता देते हैं कि मोक्ष में हमें दो प्रक्रियाओं का पालन करना है, एक संवर और एक निर्जरा। पहले हमें पुद्गल कणों को आने से रोकना है, फिर हमें जो प्राचीन पहले से ही पुद्गल कण जीव के साथ विद्यमान है उनको उससे दूर कराना है। बात की जाती है कि ये कैसे दूर होंगे, तो उसके लिए वह कुछ साधन देते हैं, अर्थात मोक्ष प्राप्ति के साधन की बात करते हैं। वो कहते हैं कि यदि आपको मोक्ष की प्राप्ति करनी है तो आपको त्रिरत्नों का पालन करना होगा और पंचव्रत का पालन करना होगा। त्रिरत्न क्या होते हैं? तो त्रिरत्न तीन रत्न होते हैं, सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और सम्यक चरित्र। सम्यक ज्ञान मतलब क्या होता है? सात तत्वों का आपको यथार्थ ज्ञान होना चाहिए, सम्यक ज्ञान होता है। सम्यक दर्शन क्या होता है कि अपनाने के लिए जो तीर्थंकरों के प्रति श्रद्धा का भाव होना चाहिए, वो जो भी बात कहते हैं उन्हें शब्दशः मान लेना चाहिए, उस पर संदेह नहीं करना चाहिए। वो क्या कहलाता? दर्शन कहलाता है। और सम्यक चरित्र के अंतर होता है कि हित कार्यों को करना और अहित कार्यों को छोड़ देना, अर्थात जो आपके तीर्थंकर कहते हैं उनकी बातों को शब्दशः अपने चरित्र में उतार लेना, उनका पालन करना क्या कहलाता है? सम्यक चरित्र कहलाता है। तो जैन दर्शन के अंतर्गत त्रिरत्न दिए गए हैं। कहा गया है कि आपको सबसे पहले सम्यक ज्ञान होना चाहिए, सही ज्ञान होना चाहिए, फिर सम्यक आपको दर्शन करना चाहिए और दर्शन के अनुसार आपको दर्शन सम्यक चरित्र करना चाहिए। क्लियर है? तो ये त्रिरत्न है, इनके द्वारा भी आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी और इनके साथ साथ आपको पंचव्रत का पालन करना होगा। किसका पालन करना होगा? पंचव्रत का पालन करना होगा। पंचव्रत में दो प्रकार की बात की गई है, एक महाव्रत की बात की गई है और एक अणुव्रत की बात की गई है। महाव्रत जो होते हैं वो जैन सन्यासियों के लिए उपयोगी होते हैं। किसके लिए उपयोगी होते हैं? जैन सन्यासियों के लिए उपयोगी होते हैं।
इनमें नियमों की कठोरता दी गई है कि नहीं, जो बात कही गई है, अहिंसा, सत्य, आस्ते, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य, इनका पालन आपको कठोरता के साथ करना है। मतलब जो बातें जैसी लिखी हैं उनका शब्दशः पालन करना है, उनमें कोई भी रियायत आपको नहीं दी जाएगी। और एक इसको दिया गया है, सन्यासियों के लिए दी गई है। फिर एक आती है अणुव्रत। अणुव्रत गृहस्थ जो व्यक्ति होते हैं, जैन दर्शन के अंतर्गत जो गृहस्थ व्यक्ति होते हैं उनके लिए दिए गए हैं। उनसे कहा गया है कि आप इन पंच जो महाव्रत हैं या पंचव्रत हैं इनके पालन में आप थोड़ी सी नरमी बरत सकते हैं। मतलब पूर्णता, जैसे ब्रह्मचर्य का पालन करना है तो आप पूर्णता मत करिए, ठीक है, आप गृहस्थ जीवन भी जिए, आप सारे जीवन ब्रह्मचर्य मत रहिए, कुछ जीवन तक आप ब्रह्मचर्य का पालन करिए, उसके बाद आप शादीशुदा जिंदगी जी सकते हैं। इसके बाद सत्य है, अहिंसा है, आपस आस्ते है, अपरिग्रह है। वो बोलते हैं कि आप जब सामाजिक जीवन जी रहे हैं तो सामाजिक जीवन में कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत आप झूठ बोल सकते हैं, थोड़ी बहुत आप थोड़ी बहुत, यहां ध्यान रखना, थोड़ी बहुत, थोड़ी सी रियायत दी गई है, थोड़ी बहुत संपत्ति का अर्जन कर सकते हैं, ठीक है, चोरी करने की बात नहीं की गई है। तो ये जो है दो प्रकार से हैं, एक सन्यासियों के लिए अलग दिए गए हैं और गृहस्थों के लिए अलग बात की गई है। सन्यासियों के लिए कहा गया है कि आप कड़े नियमों का पालन करेंगे और गृहस्थों के लिए कुछ नरमी बरती गई है। समझने का प्रयास करते हैं कि ये व्रत कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले व्रत आता है, सबसे महत्वपूर्ण व्रत आता है अहिंसा का। अहिंसा जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण आधारभूत नैतिक गुण माना जाता है और इसके दो अर्थ होते हैं, एक नकारात्मक शब्दों में अर्थ होता है और एक अर्थ होता है सकारात्मक शब्दों में। नकारात्मक में क्या होता है कि मन, वाणी और कर्म तीनों से होने वाली हिंसा ना करना। मतलब आप मन में भी किसी व्यक्ति के विषय में गलत ना सोचें, आप वाणी से भी किसी व्यक्ति या जीव के विषय में कुछ गलत ना कहें, और आप ऐसा कोई कर्म ना करें जिसके द्वारा किसी जीव को या किसी प्राणी को कष्ट पहुंचे। तो ये क्या होता है नकारात्मक शब्दों में। नकारात्मक का मतलब क्या होता है, ऐसा नहीं कि ये गलत है, नहीं, सही है, लेकिन इसमें क्या है, ना करने की बात की गई है कि आप ऐसा ना करें, और ना शब्द लगा अर्थात नकारात्मक अर्थों में। सकारात्मक अर्थों में इसका उल्लेख करते हुए वो कहते हैं कि जीव मात्र के प्रति करुणा, प्रेम, दया की भावना रखना। मतलब आप जीवों के प्रति क्या है, करुणा रखें, दया रखें, प्रेम की भावना रखें, ठीक है। तो ये यदि आप पालन करते हो तो आप क्या करते हो, अहिंसा का पालन करते हो। तो ध्यान रखना, जैन धर्म में अहिंसा का अर्थ दो अर्थों में दिया गया है, नकारात्मक अर्थों में भी कहा गया है और सकारात्मक अर्थों में भी दिया गया है। नकारात्मक में क्या कहा गया है कि हिंसा ना करना, तीन प्रकार से ना करना, मन, वचन और कर्म से। उसके बाद क्या करना चाहिए, तो उन्होंने बोला आप प्रेम करो, आप करुणा रखो, आप दया की भावना रखो, ये आप करो। क्लियर है? तो ये क्या हो जाएगा, अहिंसा का अर्थ हो जाएगा जैन धर्म के अनुसार। मैं इतना डिटेल में क्यों बता रहा हूं अहिंसा को, कभी-कभी प्रश्न पूछ लिया जाता है कि बुद्ध की अहिंसा, गांधी जी की अहिंसा और जैन धर्म की या महावीर की अहिंसा में क्या अंतर है। तो आपको ये अंतर पता होना चाहिए कि कौन सा धर्म अहिंसा का क्या अर्थ देता है। चलिए आगे बात करते हैं हम सत्य की।
तो जैन धर्म में दूसरा जो व्रत है वो है सत्य। सत्य के बाद वो बोलते हैं कि सत्य क्या है? वचन की पवित्रता है। मतलब आप वचन ऐसे बोलिए जो शुद्ध और साफ हों, मतलब पवित्रता, वचन की पवित्रता। इसका अर्थ भी क्या होता है? अर्थ में यदि हम बात करें तो ये बोलते हैं कि असत्य वचन का हमें परित्याग करना चाहिए और सत्य वचनों को, मधुर वचनों को हमें स्वीकार करना चाहिए। इस तरीके के आप वचन बोलिए ताकि किसी को कष्ट ना पहुंचे, ताकि किसी को ठेस ना पहुंचे, और असत्य वचनों को त्यागिए और मधुर वचनों का क्या करिए, आप उपयोग करिए। सत्य समझ में आया, अहिंसा समझा, सत्य समझा। तीसरा इनका सिद्धांत है जिसे बोलते हैं आस्तेय। आस्तेय मतलब होता है चोरी ना करना। आस्तेय का अर्थ क्या होता है? चोरी ना करना। अब चोरी ना करने का मतलब क्या होता है? किसी भी चीज को चुपके से चुरा के भाग जाना। तो नहीं, जैन दर्शन ये बोलता है कि यदि कोई वस्तु किसी व्यक्ति के पास है, उस पर उसका आधिपत्य है, तो उसको हमें नहीं लेना चाहिए। लेने से मतलब ऐसा नहीं है कि भौतिक वस्तु को नहीं लेना चाहिए। वो बोलते हैं मन वचन कर्म तीनों के साथ ही हमें उसकी चीजों को ग्रहण नहीं करना चाहिए। जब तक कि वह उसे देने की आज्ञा प्राप्त ना करे तब तक हमें उस वस्तु को अपनी ओर नहीं, अपने अपना नहीं बनाना चाहिए। यह क्या कहलाता है? आस्तेय कहलाता है। क्लियर है? अगले सिद्धांत की बात करते हैं जो है अपरिग्रह। अपरिग्रह मतलब होता है अत्यधिक संपत्ति का अर्जन ना करना। तो जैन दर्शन में कहा गया है कि व्यक्ति को जितनी भी अपने नैतिक जिंदगी जी, जी, जीने के लिए या नैतिक जीवन व्यतीत करने के लिए जितनी संपत्ति की अति आवश्यकता है, सिर्फ उतनी ही संपत्ति का अर्जन करे, अतिरिक्त संपत्ति का अर्जन ना करे। तो यह क्या कहलाता है? अपरिग्रह कहलाता है। महावीर स्वामी ने अपरिग्रह पर इतना ज्यादा बल दिया कि अपने वस्त्रों तक का त्याग कर दिया था। उन्होंने बोला कि जो चीज हमारे लिए आवश्यक नहीं है, जिसके बगैर हम रह सकते हैं, तो उसका हम क्या कर दें? परित्याग कर दें। और उन्होंने उसके लिए क्या किया था? अपने वस्त्रों का परित्याग कर दिया था। आखिरी जो व्रत है वो है ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य का मतलब क्या होता है? समस्त वासनाओं को त्याग कर देना या अपनी ज्ञान इंद्रियों पर रोक लगा देना। मतलब व्यक्ति के अंदर बहुत सारी इच्छाएं होती हैं, बहुत सारी चाहने की, पाने की इच्छा होती है। वो सोचता है हमें अच्छा अच्छा खाने को मिल जाए, अच्छा अच्छा पहनने को मिल जाए, अच्छा अच्छा रहने को मिल जाए, घूमने को मिल जाए। तो बोलते हैं इंसान की इच्छाएं बहुत ज़्यादा होती हैं, उनको पूरा नहीं किया जा सकता। इसलिए आप ब्रह्मचर्य का पालन करिए, आप अपनी इंद्रियों पर काबू रखिए और जो वासनाएं हैं उनको क्या करिए, त्याग दीजिए। जब आप वासनाओं को त्याग देंगे तो आपको जो जन्म लेने वाले जो पुद्गल कण हैं, जो भौतिक कण हैं, आपके शरीर की ओर, आपके जीव की ओर ललायत नहीं होंगे। जब जीव की ओर ललायत नहीं होंगे तो आप क्या हो जाएंगे, इस भवसागर से मुक्ति पा जाएंगे। तो मोक्ष की प्रक्रिया के लिए वो क्या-क्या देते हैं? त्रिरत्न देते हैं और पंच व्रत की बात करते हैं।
अब बात आती है कि जैन दर्शन तो बहुत अच्छी अच्छी बातें कर रहा है, बहुत अच्छी अच्छी बातें भी कही हैं कि मोक्ष किस प्रकार से प्राप्त हो, यह भी बताता है कि सृष्टि की व्याख्या कैसे होती है, किसी भी बात में यदि विवाद ना हो उसका भी मार्ग प्रशस्त कराता है, उसका भी मार्ग बताता है। फिर आखिर ऐसा क्यों है कि जैन धर्म ज्यादा पॉपुलर नहीं हो पाया, ज्यादा प्रसिद्धि प्राप्त नहीं कर पाया? जैसे कि और भी धर्म है, ईसाई धर्म है, क्रिश्चियन धर्म है, या फिर हम बौद्ध धर्म की बात कर लेते हैं जो इसके समकक्ष ही चला था। बौद्ध धर्म ने बहुत अधिक प्रसिद्धि प्राप्त की, लेकिन जैन धर्म ज्यादा प्रसिद्धि प्राप्त क्यों नहीं कर पाया? तो इसके पीछे भी बहुत सारी कमियां हैं। पहली कमी तो हम ये मान के चलते हैं कि इन्होंने जो सिद्धांत दिए हैं उनका बहुत अधिक कठोरता से पालन करने की बात की है, मतलब इनकी जो साधना पद्धति है वो क्या है, अत्यंत कठोर है। दूसरी बात, इन्होंने जो महाव्रत है और अणुव्रत है, जो पंचव्रत की बात कही थी, उनको दो भागों में बांट दिया, एक अणुव्रत रखे और एक महाव्रत रखे। एक गृहस्थ जीवन के लिए कहा और एक सन्यासियों के लिए रखे। जब मोक्ष प्राप्ति का साधन एक ही है तो ये दो क्यों? मतलब कि यदि व्यक्ति बोलते हैं कि यदि हम सत्य अहिंसा आस्ते अपरिग्रह का कठोरता से पालन करें तब भी हमें मोक्ष की प्राप्ति होगी, और यदि हम गृहस्थ जीवन जीकर इसमें कुछ नरमी बरतें तब भी हमें मोक्ष की ही प्राप्ति होगी, तो हम कठोर नियमों का पालन क्यों करें? उनमें विवाद होता है। इसके कारण भी जैन धर्म ने प्रसिद्धि प्राप्त नहीं की। उसके साथ ही यह जीव संभवता अनंत चतुष्टय से युक्त होता है। क्या बात करते हैं कि जीव में प्रारंभ से ही अनंत चतुष्टय है, तो जब वह प्रारंभ से ही है तो अज्ञानता की तो बात ही नहीं होनी चाहिए। ये बोलते हैं कि अज्ञानता चतुष्टय को ऐसे ढक लेते हैं जैसे मेघ सूर्य को ढक लेते हैं। तो जब अनंत ज्ञान पहले से ही है तो अज्ञानता जैसे शब्द की बात क्यों आ गई? तो इनके सिद्धांत में कुछ कमियां हैं, उन कमियों के कारण जैन दर्शन इतना प्रसिद्धि प्राप्त नहीं कर पाया। लेकिन फिर भी जैन दर्शन बहुत आ, महान दर्शन है। महावीर स्वामी ने बहुत अच्छा दर्शन प्रस्तुत किया है। इस दर्शन को I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। इस दर्शन से प्रश्न तीन नंबर के भी बनते हैं, पांच नंबर के भी बनते हैं, और अब तो जो नया सिलेबस है उसके तहत ग्यारह ग्यारह नंबर का भी एक प्रश्न बनेगा। ग्यारह नंबर का प्रश्न 200 शब्दों में लिखना होगा। तो मैं आपको प्रकृति बता देता हूं कि आखिर इस दर्शन से प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे। आपसे तीन नंबर में सीधे सीधे प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि जैन दर्शन के त्रिरत्न बताइए, पंच महाव्रत बताइए, ठीक है। क्या आप बोल देंगे तत्व मीमांसा क्या होती है, ज्ञान मीमांसा क्या होती है, महावीर स्वामी क्या है या जैन दर्शन क्या है। ये क्वेश्चन आपसे तीन नंबर में भी पूछे जा सकते हैं। बात करते हैं हम कि जैन दर्शन पूरा का पूरा कैसा है, जैन दर्शन में क्या-क्या चीजें कही गई हैं, वो सीधा आपसे पांच नंबर में भी पूछा जा सकता है।
और बात आती है 11 नंबर के प्रश्न की, तो 11 नंबर के प्रश्न में आपको तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा और नीति मीमांसा तीनों का विस्तृत वर्णन देना है। ध्यान रखना, तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा और नीति मीमांसा, इनको यदि अलग-अलग करके पूछेगा तो इनको अलग-अलग करके वो 5 नंबर में भी पूछ सकता है। आपसे 5 नंबर में जो पंच महाव्रत हैं, अणुव्रत हैं, ये भी पूछे जा सकते हैं, इनको 3 नंबर में भी पूछा जा सकता है। यदि आपसे ये 3 नंबर में पूछे जाते हैं तो सिर्फ आपको नाम लिखने हैं, अहिंसा, सत्य, आस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। और यदि आपसे 5 नंबर में पूछा जाता है तो आपको इसकी डिटेल्स लिखनी है, आपको बताना है कि अहिंसा सकारात्मक शब्दों में इसका अर्थ क्या है, नकारात्मक अर्थों में, शब्दों में इसका अर्थ क्या है, आस्तेय क्या होता है, अपरिग्रह क्या होता है, इसकी आपको डिटेल्स बतानी होगी। ऐसे ही त्रिरत्न में है, यदि त्रिरत्न आपसे 3 नंबर में पूछे जाते हैं तो आपको सीधे सीधे त्रिरत्न लिख देने हैं, और यदि आपसे यह 5 नंबर में पूछे जाते हैं तो आपको इसकी डिटेल्स लिखनी होगी। क्लियर हुआ? चलिए दोस्तों, आई होप आप लोगों को यह दर्शन समझ में आया होगा। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, जिसके अंतर्गत हम प्राचीन दार्शनिकों में बुद्ध धर्म के संस्थापक महात्मा बुद्ध का अध्ययन करेंगे, महात्मा बुद्ध के दर्शन को समझने का प्रयास करेंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।